Hi guys welcome my channel db beauty point. तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप विंटर में अपनी स्किन की केयर कैसे कर सकते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सो, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही स्पेशल होने वाली है। अगर आप डल स्किन और ड्राई स्किन से स्पेशली परेशान हैं तो गाइज़ आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप सिर्फ और सिर्फ एक हफ्ते में अपनी स्किन को बना सकते हैं ब्यूटीफुल एंड ग्लोइंग। तो बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है, आपको पहले ही यूज़ में बहुत ज़्यादा फ़र्क दिख जाएगा। चलिए देरी ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। डीआईवाई फेस वॉश बनाने के लिए आपको चाहिए वन टेबल स्पून बेसन, one table spoon sandalwood powder और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप इसको ज़्यादा टाइम तक स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। और जब भी आप इसको यूज़ करें तो उसमें one tablespoon fresh cream add कर लें, जिसे हम मलाई कहते हैं, और आपका फेस वॉश बनके रेडी हो गया है। इस फेस वॉश को पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई कीजिए। बेसन एक नेचुरल क्लिनजर माना जाता है जो आपकी स्किन से इम्प्योरिटी को रिमूव कर देता है। सैंडलवुड पाउडर में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके pimples, acne and dead skin को रिमूव करके ब्राइट एंड ग्लोइंग बनाता है। इसमें हमने मलाई ऐड की है। मलाई स्किन के लिए बेस्ट मॉइस्चराइज़र के तौर पर काम करती है। मलाई लगाने से डैमेज टिश्यू रिपेयर हो जाते हैं, जिससे स्किन हेल्दी बनती है। तो सेकंड स्टेप है स्क्रब। तो इसका इंग्रेडिएंट्स है आलमंड। तो हमें बादाम चाहिए होंगे और हम बादाम का पाउडर बना लेंगे। इसके लिए हमें दो ही बादाम चाहिए। इसको हम ग्रेट कर कर अच्छे से इसका पाउडर बना लेंगे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून मलाई। आप इसकी जगह दही भी ऐड कर सकते हैं। और इसमें मैं एक विटामिन ई का कैप्सूल ऐड कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, चाहे तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। चाहे गर्मी हो या सर्दी, स्क्रब करना बहुत ही ज़रूरी होता है। चाहे आप हफ्ते में एक बार क्यों ना करें, पर स्क्रब ज़रूर करें। अब हम इसको पूरे फेस पर लगाएंगे और हल्के हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में स्क्रब करेंगे। ये बेस्ट स्क्रब है फॉर ड्राई स्किन के लिए, क्योंकि ये हार्श बिल्कुल नहीं है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड माइल्ड पार्टिकल्स होते हैं। ये जो पाउडर हमने आलमंड पाउडर यूज़ किया है एंड जो आपकी डेड स्किन है वो भी निकल जाएंगी और फ्लेकी स्किन की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी।
दो मिनट तक मसाज करेंगे, उसके बाद वॉश कर लेंगे। आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। फेस पैक बनाने के लिए हमें चाहिए मुल्तानी मिट्टी पाउडर, चुटकी भर हल्दी, half table spoon rose petal powder. आप इसकी जगह फ्रेश रोज़ पेटल्स पाउडर भी ले सकते हैं। और half table spoon aloe vera gel और वन टेबल स्पून रोज़ वाटर लेना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। फेस पैक बन के रेडी है। अब हम इस पे, इसे पूरे फेस पर और नेक पर अच्छे से अप्लाई करेंगे। मैंने इस पैक में मुल्तानी मिट्टी ऐड किया है। अब काफ़ी लोग कंफ्यूज होने वाले हैं, मुल्तानी मिट्टी तो विंटर में यूज़ नहीं करना चाहिए, पर क्या होता है कि हम लोग विंटर में सबसे ज़्यादा धूप में रहना पसंद करते हैं, जिसकी वजह से हमें टैनिंग हो जाती है। तो मुल्तानी मिट्टी पाउडर आपकी टैनिंग को एंड पिगमेंटेशन को रिमूव करने में सबसे अच्छा इंग्रेडिएंट्स माना जाता है। इसको आपको 10 से 15 मिनट तक लगा के रखना है, उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर देना है। इसके बाद आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट और स्मूथ लगेगी। तो फोर्थ स्टेप है हमारा टोनर। तो उसके लिए हमें चाहिए गर्म पानी और उसमें आप ग्रीन टी डालकर पाँच से दस मिनट के लिए रख दें और ठंडा होने पर आप इसमें हाफ लेमन ऐड करें और जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसको एक स्प्रे बॉटल में डालकर रख दें। ये आपका टोनर बन गया है और आप इसको अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई करें। आप ये टोनर को टेन टू फिफ्टीन डेज़ के लिए स्टोर कर कर रख सकते हैं।
डीआईवाई मॉइस्चराइज़र बनाने के लिए चाहिए one tablespoon aloe vera gel, एक विटामिन ई कैप्सूल और one table spoon olive oil. मैंने यहाँ पर ऑलिव ऑयल लिया है, आप चाहे तो आलमंड ऑयल भी ले सकते हैं। और इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। दस मिनट तक हमें इसको मिक्स करना है, क्योंकि मुझे भी दस मिनट लग गया था जब ये क्रीम फॉर्म में आया। ये हमारा क्रीम बन के रेडी है। इस क्रीम को आपको अपने फिंगर में थोड़े से अमाउंट में लेना है और अपने फेस पे अच्छे से लगाना है और मसाज करते हुए अप्लाई करना है। ये मॉइस्चराइज़र बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और आपको इसको थोड़े ही अमाउंट में बनाना है, क्योंकि आप इसको एक से डेढ़ हफ्ता ही स्टोर कर कर रख सकते हैं।
आप देख सकते हैं कि ये मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद मेरी स्किन कितनी ज़्यादा शाइन कर रही है और कितनी ज़्यादा ग्लोइंग दिख रही है। बहुत ही अमेजिंग मॉइस्चराइज़र है।
ये था आज का हमारा वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए, कमेंट्स करिए। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.